370 हटाने के नाम पर लोकसभा चुनावों में वोट मांगने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की विधानसभा चुनावों में बहुत बुरी हार हुई है। बेचारे गृह मंत्री अमित शाह 370 हटाने के लिए सदन में शेखी बघारते रह गए और पहले ही चुनावों में पब्लिक ने हवा निकाल दी है। अब ऐसे हालातों में बीजेपी के चाणक्य कहे जाने वाले अमित शाह बौखला रहे हैं और इतना बौखला रहे हैं कि बहुमत के आंकड़े को ही पलट दिया है। आपको बता दें कि गृह मंत्रालय की सलाह पर जम्मू कश्मीर में पांच विधायकों को मनोनीत करने का प्रस्ताव लाया गया है और इस प्रस्ताव के सामने आने के बाद से बवाल मच गया है। याचिका तुरंत सुप्रीम कोर्ट में लगाई गई है और तत्काल सुनवाई की मांग की गई है, क्योंकि अगर अब सुनवाई नहीं हुई तो जम्मू कश्मीर में सत्ता पलट जाएगी। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या एक्शन लिया है और वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कैसे जबरदस्त बहस की है, आपको बताएंगे। लेकिन उसके पहले गृह मंत्री अमित शाह जम्मू कश्मीर में कितना बड़ा खेला करने की तैयारी में है, फटाफट से बता देते हैं। सबसे पहले आप खबर देखिए नवभारत टाइम्स की। देखिए इसमें लिखा है कि जनादेश से धोखा, जम्मू कश्मीर रिजल्ट 2024 से पहले केंद्र के पांच विधायकों को नॉमिनेट किए जाने पर भड़की है कांग्रेस। तो जब नतीजे नहीं निकलकर सामने आए थे तभी अमित शाह को यह अंदेशा हो गया था कि जैसे रुझान निकलकर सामने आ रहे हैं, ऐसे हालातों में जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी को बहुमत नहीं मिलेगा। और अब जब बहुमत नहीं मिला है तो जनादेश पलटने की तैयारी कर ली गई है। आपको बता दें पहले ही प्लान तैयार कर लिया गया था और अब इस प्लान पर एक्शन शुरू हो चुका है। जैसा कि आप जानते हैं, अगर जम्मू कश्मीर के विधानसभा चुनावों के नतीजों की बात की जाए तो यहां पर कुल सीटें होती हैं नब्बे और बहुमत होता है छियालीस का। इसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस को बयालीस, कांग्रेस को छह, भाजपा को उनतीस, पीडीपी को तीन, सीपीआईएम को एक, आम आदमी पार्टी को एक और अन्य को आठ सीटें मिली हैं। मतलब कि india गठबंधन को पूर्ण बहुमत मिला है, वहीं एनडीए पिछड़ गई है। ऐसे में आप देख सकते हैं कि कैसे गृह मंत्री अमित शाह बौखला रहे हैं और इतना बौखला रहे हैं कि नतीजे आते ही एक्शन पर एक्शन लिया जा रहा है। रात में मीटिंग बुलाई जा रही है, सीक्रेट चर्चा हो रही है और जम्मू कश्मीर में बड़ा खेला करने की तैयारी है। और ये कोई हवा हवाई बात नहीं है, खबर मौजूद है। खबर आप देखिए नवभारत टाइम्स की, इसमें लिखा भी हुआ है कि अमित शाह ने सीएम से ली ऑपरेशन की पूरी डिटेल्स, देर रात की सीक्रेट चर्चा, अब बड़े एक्शन की तैयारी है। तो जिस दिन नतीजे निकलकर सामने आए थे उसी दिन खबर निकलकर सामने आ गई थी कि पहले ही रिपोर्ट ले ली गई है, चर्चा हो चुकी है और अब बड़ा एक्शन होने वाला है। अब आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा एक्शन होने वाला है।
जम्मू कश्मीर में। जब जम्मू कश्मीर में शपथ ग्रहण हो चुका है, उसके ठीक बाद अब प्रस्ताव लाया गया है कि पांच विधायकों को मनोनीत किया जाएगा और ये किसी और की सलाह पर नहीं बल्कि गृह मंत्रालय की सलाह पर होगा। देखिए, खबर में लिखा भी हुआ है कि जानकारी के अनुसार उपराज्यपाल केंद्रीय गृह मंत्रालय की सलाह पर चुनाव नतीजों से पहले न सिर्फ पांच विधायकों को मनोनीत करेंगे बल्कि इन एमएलए को तमाम वो अधिकार और विशेषाधिकार प्राप्त होंगे जो बाकी निर्वाचित सदस्यों को होते हैं। तो आप देख सकते हैं पांच विधायकों का प्रस्ताव पहले लाया गया था और अब इस पर एक्शन शुरू हो चुका है। ये वो पांच विधायक हैं जो ना चुनाव लड़ते हैं लेकिन फिर भी पूरे अधिकारों के साथ अब सदन में एंट्री लेने वाले हैं। ये वो पांच विधायक हैं जो कि गृह मंत्रालय की सलाह पर आएंगे और उपराज्यपाल इन्हें नॉमिनेट करेगा। अब जब गृह मंत्रालय की सलाह पर इन्हें नॉमिनेट किया जाएगा तो ये पांच विधायक किधर जाएंगे, आप अंदाजा लगा सकते हैं। अब जब भारतीय जनता पार्टी को बहुमत नहीं मिला है तो कितना बड़ा खेला किया जा रहा है, आप इस खेल से अंदाजा लगा सकते हैं, इस प्रस्ताव से अंदाजा लगा सकते हैं, पांच विधायकों के नॉमिनेशन से अंदाजा लगा सकते हैं। फिलहाल इसी को लेकर बवाल खड़ा हो गया है। आपको बता दें, सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है और याचिका दाखिल करने के बाद सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने जबरदस्त बहस की है। उनका कहना है कि जो भारतीय जनता पार्टी करने की तैयारी में है, ऐसे हालातों में तो सत्ता पलट जाएगी। देखिए, खबर में जागरण की लिखा भी हुआ है कि फिर तो सत्ता पलट जाएगी। जम्मू कश्मीर में पांच विधायकों को मनोनीत करने पर ऐसा क्यों बोले सिंघवी, सुप्रीम कोर्ट में जमकर हुई है बहस। तो बहस भी हुई है, अभिषेक मनु सिंघवी सुप्रीम कोर्ट में भड़के भी हैं और उनका कहना है कि सुप्रीम कोर्ट को तत्काल प्रभाव से इस पर एक्शन लेना चाहिए, वरना जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी बड़ा खेल करने की तैयारी में है। तो क्या दलीलें दी गई हैं सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील अभिषेक मनु सिंघवी की तरफ से, ध्यान से सुनिएगा। देखिए, खबर में आगे अंदर लिखा भी हुआ है कि सिंघवी ने क्या दलील दी है। जस्टिस खन्ना की बात पर सिंघवी ने कहा है कि मान लीजिए कि 90 सदस्यों वाली विधानसभा में मेरे पास 48 विधायक हैं, ये बहुमत के आंकड़े से तीन अधिक हैं। अगर एलजी पांच विधायकों को मनोनीत करते हैं तो दूसरी तरफ सैंतालीस हो सकते हैं और ये सिर्फ एक सदस्य रह जाएगा। आप इस शक्ति का उपयोग करके चुनावी जनादेश को पूरी तरह से विफल कर सकते हैं। क्या होगा अगर उन्होंने भविष्य में नामांकन को पांच से बढ़ाकर दस करने का फैसला कर लिया? तो आप देख सकते हैं अभिषेक मनु सिंघवी जो कि कांग्रेस के भी वरिष्ठ नेता हैं, उन्होंने तुरंत सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई और याचिका लगाते हुए कहा कि अभी तो भारतीय जनता पार्टी पांच विधायकों को नॉमिनेट कर रही है, तब क्या होगा जब ये लोग भविष्य में दस विधायकों को नॉमिनेट कर देंगे?
ऐसे हालातों में तो लोकतंत्र की हत्या की जा रही है, जनादेश का अपमान किया जा रहा है। जब ये बहस की गई, जब ये दलील दी गई अभिषेक मनु सिंघवी की तरफ से, तो सुप्रीम कोर्ट ने भी माना है कि जनादेश को पलटा जा सकता है। लेकिन उसके आगे जो सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस की तरफ से कहा गया है वो अपने आप में बेहद चौंकाने वाला है। तो ऐसा क्या कह दिया है, सुनिए। देखिए, खबर में लिखा भी है कि लाइव लॉ की रिपोर्ट के अनुसार सुनवाई के दौरान वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने दलील दी कि यह एक बुनियादी संरचना का मुद्दा है, आप इसके सहारे चुनाव से मिले जनादेश को रद्द कर सकते हैं। याचिका पर संजीव खन्ना ने कहा कि ये हम जानते हैं, आप हाईकोर्ट में इस मसले को लेकर जाइए। तो आप देख सकते हैं जस्टिस संजीव खन्ना ने अभिषेक मनु सिंघवी की दलील पर कहा है कि ये तो हम जानते हैं कि इससे जनादेश को पलटा जा सकता है, लेकिन पहले आप इस याचिका को हाईकोर्ट में लेकर जाइए। अब हाईकोर्ट में क्यों कह दिया है ले जाने के लिए और सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करने के लिए क्यों नहीं तैयार है, आगे सुनिए। देखिए, खबर में लिखा है कि उन्होंने ये भी कहा कि कई मामलों में जहां हमने पहली बार में याचिकाओं पर सुनवाई की है, हम देखते हैं कि उससे कई चीजें छूट जाती हैं। तो सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस खन्ना ने साफ-साफ कह दिया है कि हम जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी जम्मू कश्मीर में क्या करने की तैयारी में है, लेकिन अभी हम इस पर सुनवाई नहीं करेंगे, आप पहले इस याचिका को हाई कोर्ट में लेकर जाइए। तो खेला कितने चरम पर चल रहा है आप अंदाजा लगा सकते हैं। पहले तो खबरें निकलकर सामने आई, आरोप ये लगाए गए कि ईवीएम में धांधली होती है, चुनावों में धांधली होती है, लेकिन अब इस धांधली की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि अगर बहुमत आता है तो ठीक है और अगर बहुमत नहीं आता है तो विधायकों को नॉमिनेट किया जाएगा, वो भी बल्क में किया जाएगा, एक दो नहीं। आप देख सकते हैं कि 5 विधायकों को जम्मू कश्मीर में नॉमिनेट करने का प्रस्ताव लाया गया है और अब इसी प्रस्ताव पर अभिषेक मनु सिंघवी ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई है। सुप्रीम कोर्ट तो सुनवाई करने के लिए तैयार नहीं हुआ है, अब ये याचिका हाई कोर्ट में जाने वाली है, तो बवाल खड़ा हो गया है। अब ऐसे हालातों में सवाल इस बात का भी खड़ा होता है कि आखिर क्यों सुप्रीम कोर्ट ने तत्काल प्रभाव से इस पर सुनवाई नहीं की है। और सबसे बड़ी बात जो अभिषेक मनु सिंघवी का कहना है कि अगर क्या इस पर तत्काल प्रभाव से एक्शन नहीं हुआ तो क्या जम्मू कश्मीर में इंडिया गठबंधन की सत्ता पलट जाएगी? इस सवाल के जवाब में इस पूरी खबर पर आपको क्या लगता है, क्या अब खेला अपने चरम पर चल रहा है? इस सवाल के जवाब में आप जो भी सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि सच्चाई दूसरों तक पहुंच सके। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।